अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं ज़ीशान अली, आप लोगों का Chemistry टीचर। बेटा कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है खैरियत से होंगे, अच्छी हेल्थ में होंगे और अपनी स्टडीज़ पर भी प्रॉपर कंसंट्रेशन दे रहे होंगे। My dear students, हमने लास्ट दो लेक्चर्स में चैप्टर नंबर सेकंड के अंदर स्टडी किया है discovery of electron, proton and neutron, और आज हम डिस्कस करेंगे Rutherford atomic model, Rutherford atomic theory. तो चलते हैं आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स, 1911 में लॉर्ड रदरफोर्ड ने एक क्लासिकल एक्सपेरिमेंट के थ्रू डिस्कवरी की न्यूक्लियस की इन एन एटम, और उन्होंने रिजेक्ट किया प्लम एंड पुडिंग मॉडल को। My dear students, basically Rutherford atomic model classical theory है about the structure of atom, और अब हम वो एक्सपेरिमेंट डिस्कस करेंगे जिसके थ्रू रदरफोर्ड ने डिस्कवरी की न्यूक्लियस की in an atom. My dear students, Lord Rutherford ने अल्फा पार्टिकल्स की बीम हासिल की from a radioactive metal like radium और पोलोनियम, और फिर इस अल्फा पार्टिकल्स की बीम को थ्रो किया on a very thin foil of gold, जिसकी थिकनेस थी 0.00004 centimetre. My dear students, after the gold foil Lord Rutherford ने प्लेस कर दिया एक फ्लोरिसेंट स्क्रीन। जब मैं फ्लोरिसेंट स्क्रीन बोलता हूं तो इससे मुराद है एक ग्लास प्लेट जिसके ऊपर कोट किया गया है जिंक सल्फाइड को, या फोटोग्राफिक प्लेट। लॉर्ड रदरफोर्ड ने यह ऑब्जर्व किया कि बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स अनडिफ्लेक्टेडली गोल्ड फॉइल में से पास थ्रू हो गए। कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे थे जो बाउंस बैक हुए या डिफ्लेक्ट हुए by making a fairly large angle. My dear students, alpha particle helium nucleus है, और जब मैं कहता हूं अल्फा पार्टिकल तो इसका मीन है हीलियम का डाई पॉजिटिव आयन।
My dear students, Rutherford की ऑब्जर्वेशन थी कि अगर उसने बीस हजार अल्फा पार्टिकल्स फेंके हैं थिन गोल्ड फॉइल पर, तो majority of alpha particle pass through हो गए थिन गोल्ड फॉइल में से। कुछ ऐसे थे अल्फा पार्टिकल जो बाउंस बैक हुए या डिफ्लेक्ट हुए by making a fairly large angle. My dear students, इस एक्सपेरिमेंट से कुछ इंपॉर्टेंट कंक्लूजन्स ड्रॉ किए हैं लॉर्ड रदरफोर्ड ने। अब इस क्लासिकल एक्सपेरिमेंट के कंक्लूजन्स हम डिस्कस करेंगे। एटम का मेजर पोर्शन वेकेंट होता है, एटम का बड़ा हिस्सा खाली होता है, इसलिए बहुत सारे अल्फा पार्टिकल पास थ्रू हो गए इस वेकेंट पोर्शन से। तो यहां से हमने कंक्लूजन ये ड्रा करना है कि एटम नो डाउट एक टिनी पार्टिकल है, छोटा जर्रा है, मगर इस छोटे जर्रे में भी जो मेजर पार्ट है वो वेकेंट होता है, वो खाली होता है, इसलिए बहुत सारे अल्फा पार्टिकल पास थ्रू हो गए गोल्ड फॉइल में से अनडिफ्लेक्टेडली। लेकिन कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे भी थे जो बाउंस बैक हुए या डिफ्लेक्ट हुए by making a fairly large angle, जिससे यह प्रूव होता है कि एटम का सारे का सारा मैस कॉन्सेंट्रेट होता है एक छोटे से हिस्से में, जो हार्ड होता है, डेंस होता है, और जिसको कहा जाता है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस पे चार्ज पॉजिटिव होता है। My dear students, अभी तक हमने जो बात अंडरस्टैंड की है about Rutherford atomic model कि एटम का मेजर पोर्शन, बड़ा हिस्सा खाली होता है, इसलिए बहुत सारे अल्फा पार्टिकल्स अनडिफ्लेक्टेडली पास थ्रू हो गए गोल्ड फॉइल में से, और एटम का सारे का सारा मैस कॉन्सेंट्रेट होता है एक छोटे से हार्ड डेंस पोर्शन में, जिसे कहा गया न्यूक्लियस। और जब अल्फा पार्टिकल टकराए इस छोटे हार्ड डेंस पोर्शन से यानी न्यूक्लियस से, तो या बाउंस बैक हो गए या डिफ्लेक्ट हो गए by making a fairly large angle.
My dear students, according to Rutherford Atomic Model, electron revolve करते हैं अराउंड द न्यूक्लियस और एटम ओवरऑल एक न्यूट्रल पार्टिकल होता है, यानी एटम पर कोई नेट चार्ज नहीं होता, क्योंकि एटम के न्यूक्लियस में जितना पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड है, एटम के न्यूक्लियस के बाहर उतना ही नेगेटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड है। हम इस तरह भी कह सकते हैं कि एटम के न्यूक्लियस में जितने पॉजिटिव प्रोटॉन्स हैं, एटम के न्यूक्लियस के बाहर उतने ही नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज, और चार्ज का मैग्नीट्यूड दोनों पे सेम होता है, नेचर डिफरेंट होती है। और Rutherford Atomic Model रिजेम्बलेंस रखता है हमारे सोलर सिस्टम से, यानी जो हैसियत सन की है, सूरज की है हमारे निज़ाम शमसी में, बिल्कुल वही हैसियत न्यूक्लियस की है इन एन एटम। तो हम यूँ कह सकते हैं Rutherford Atomic Model have resemblance with our solar system. My dear students, atom का सारे का सारा मैस न्यूक्लियस में कॉन्सेंट्रेट होता है और न्यूक्लियस में जो प्रेजेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं उनको हम न्यूक्लियॉन्स कहते हैं। यानी न्यूक्लियॉन्स में कौन कौन से सब एटॉमिक पार्टिकल शामिल हैं? इलेक्ट्रॉन के अलावा बाकी जितने भी सब एटॉमिक पार्टिकल हैं एक एटम में, उनको न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है और ये जनरली होते हैं protons and neutrons. My dear students, no doubt Rutherford Atomic Model से डिस्कवरी हुई न्यूक्लियस की कि न्यूक्लियस सेंट्रल पोर्शन प्रेजेंट होता है एटम में और इसमें पॉजिटिव चार्ज है और एटम का सारे का सारा मैस कंसंट्रेट होता है इस छोटे से न्यूक्लियस में। लेकिन एक मेजर ड्रॉबैक भी है Rutherford Atomic Model का। According to this model electron revolve करते हैं अराउंड द न्यूक्लियस, मगर इलेक्ट्रॉन का एग्जैक्ट बिहेवियर सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेन नहीं किया था लॉर्ड रदरफोर्ड ने। हम खुद सपोज कर लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है अराउंड द न्यूक्लियस, अगर इलेक्ट्रॉन स्टेशनरी है, ये अपनी यानी अपनी जगह पे फिक्स है, तो डेफिनेटली न्यूक्लियस उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा और इलेक्ट्रॉन को फॉल कर जाना चाहिए न्यूक्लियस में, एटम को कोलैप्स हो जाना चाहिए। हम जानते हैं ऐसा नहीं होता।
हम फिर फर्दर ये भी सपोज कर लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है अराउंड द न्यूक्लियस, तो ड्यूरिंग रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन को एनर्जी एमिट आउट करनी चाहिए। जब इलेक्ट्रॉन एनर्जी एमिट आउट करेगा तो डेफिनेटली उसके ऑर्बिट का रेडियस छोटे से छोटा होता जाएगा और एक स्टेज ऐसी भी आएगी कि इलेक्ट्रॉन फॉल कर जाएगा न्यूक्लियस में, एटम को कोलैप्स कर जाना चाहिए। इट्स मीन इलेक्ट्रॉन ना तो अपनी पोजीशन पे फिक्स है अराउंड द न्यूक्लियस और ना ही during revolving electron energy emit out कर रहा है। और तीसरा important defect my dear students, अगर electron continuously light energy emit out कर रहा है ड्यूरिंग रिवॉल्विंग तो एटम को बनाना चाहिए continuous spectrum, but in actual practice हकीकत में क्या होता है कि एटम बनाता है line spectrum. It's mean continuously light energy emit out नहीं करता रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। तो ये इंपॉर्टेंट ड्रॉबैक्स थे Rutherford Atomic Model के, जो आपका इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन भी बन सकता है। तो समराइज हम इस वे से कर सकते हैं माय डियर स्टूडेंट्स कि इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर सेटिस्फैक्ट्री वे से एक्सप्लेन नहीं किया था लॉर्ड रदरफोर्ड ने, मगर बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमें दे दिया लॉर्ड रदरफोर्ड ने कि एटम का मेजर पोर्शन वेकेंट है, एटम का सारे का सारा मैस कॉन्सेंट्रेट होता है एक छोटे से हार्ड पोर्शन में जिसे न्यूक्लियस कहते हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों ने इस टॉपिक को प्रिपेयर इस वे से करना है कि पहले discovery of nucleus, Rutherford Atomic Model की डायग्राम तैयार करनी है, उसके बाद कंक्लूजन्स, ऑब्जर्वेशंस और लास्ट में ड्रॉबैक्स तैयार करने हैं। नो डाउट ये क्लासिकल मॉडल है about the structure of atom. और नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बोहर्स एटॉमिक मॉडल, जिसमें हम डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रॉन का complete behaviour around the nucleus in an atom. यानी जो ड्रॉबैक रह गए थे Rutherford Atomic Model में, उनको सही करेंगे विद बोहर्स एटॉमिक मॉडल 1913 में अपने एटॉमिक मॉडल के अंदर। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी विद बोहर्स एटॉमिक मॉडल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।